नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। भारत के लिए आर्थिक मोर्चे पर अच्छी खबर सामने आई कि भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया, लेकिन इस बीच लगातार भारत की तारीफ भी हो रही है और इसी कड़ी में McKinsey कंपनी के जो सीईओ हैं Bob Sternfels, उन्होंने भारत की तारीफ करते हुए ये कहा है कि ये भारत का दशक नहीं है बल्कि भारत की सदी है। ये बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई है। आपको बता दें, McKinsey कंपनी के सीईओ Bob Sternfels ने वैश्विक आपूर्ति को पूरी करने वाली कंपनियों, कामकाजी आबादी और डिजिटल पैमाने पर दरअसल छलांग का उल्लेख करते हुए ये तमाम बातें कही। उनकी तरफ से कहा गया कि ये भारत का दशक नहीं है बल्कि ये भारत की सदी है। साथ ही स्टर्नफेल्स ने ये भी कहा कि भारत के पास सभी एलिमेंट्स, बड़ी संख्या में काम करने वाले लोग, दुनिया की आपूर्ति को पूरा करने वाली बहुराष्ट्रीय कंपनियां मौजूद हैं। इसी के साथ Bob Sternfels ने ये भी कहा कि भारत दुनिया की भविष्य की प्रतिभा का कारखाना होगा, क्योंकि दो हज़ार सैंतालीस तक दुनिया की कामकाजी आबादी का बीस परसेंट हिस्सा भारत का होगा। ये बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई है। तो किस तरह से दुनिया के तमाम लोग भी भारत की तारीफ कर रहे हैं और इसी कड़ी में जो McKinsey कंपनी के सीईओ हैं Bob Sternfels, उन्होंने भारत की तारीफ की है और कहा है कि McKinsey कंपनी ने भारत के लिए एक योजना बनाई है, इसलिए कंपनी का बोर्ड दिसंबर में भारत जाएगा। उन्होंने साथ ही ये भी कहा कि अभी आ, कंपनी में भारत के पाँच हजार लोग हैं, जिसे दोगुना करके वो दस हजार करना चाहते हैं। यानी भारत के लिए किस तरीके की तैयारी उनकी है वो उनकी तरफ से बताया गया है। मैन्युफैक्चरिंग के लिए भारत में व्यापक संभावनाएं हैं, इस बात का भी जिक्र McKinsey कंपनी के सीईओ की ओर से किया गया और, और कहा गया कि भारत दुनिया के लिए भविष्य की प्रतिभा का कारखाना है और वहां मैन्युफैक्चरिंग के सभी पहलुओं के लिए व्यापक संभावनाएं भी हैं। इसी के साथ भारत ने तेजी से डिजिटल पैमाने पर भी छलांग लगाई है, जो भारतीय अर्थव्यवस्था के लिए अच्छा है। ये बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई है। बैलेंस शीट और दक्षता के दम पर किसी भी झटके को झेल सकती है कंपनी। अपनी कंपनी के बारे में बात करते हुए Bob Sternfels ने ये बताया कि कोरोना महामारी के दौरान आ, मैं उस समय जो किया उसमें से एक था बाहर निकलना और ग्राहकों से बात करना। मैं पिछले साल पाँच सौ से ज्यादा सीईओ से मिला। इसके साथ ही उन्होंने ये भी बताया कि किस तरीके से रक्षात्मक उपाय अपनाकर बैलेंस शीट को मजबूत कर और दक्षता बढ़ाकर कंपनी किसी भी झटके को झेल सकती है। तो ये McKinsey कंपनी के सीईओ हैं जिन्होंने तमाम तरीके से भारत की तारीफ की और रूस, यूक्रेन और चीन, ताइवान के बीच जारी तनाव को लेकर भी Bob Sternfels का बयान सामने आया। उन्होंने चिंता जाहिर की है। दरअसल Bob Sternfels से जब रूस यूक्रेन युद्ध को लेकर सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि देशों के बीच तनाव कंपनियों के लिए जोखिम बढ़ाते हैं और हम जोखिमों के बारे में कई सीईओ के साथ बातचीत करके काम कर रहे हैं। ये बड़ी बात उनकी तरफ से कही गई है। तो कुल मिलाकर किस तरह से भारत की दुनिया में तारीफ हो रही है, ये मैक्सिकी कंपनी के जो सीईओ हैं उनका जो बयान सामने आया है वो अपने आप में ये बताने के लिए काफी है कि किस तरीके से भारत का वर्चस्व दुनिया में बढ़ रहा है। उन्होंने साफ तौर पर ये भारत की तारीफ करते हुए कहा है कि ये भारत का दशक नहीं बल्कि भारत की सदी है। और इस बीच बड़ी खबर जो भारत के लिहाज से बहुत अच्छी है, आर्थिक मोर्चे पर ये अच्छी खबर सामने आई है कि भारतीय अर्थव्यवस्था दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुकी है और भारत ने ब्रिटेन को पछाड़कर ये मुकाम हासिल किया है। साथ ही साथ ब्रिटेन में जहां अर्थव्यवस्था को कई मुश्किलों से गुजरना पड़ रहा है, वहीं भारत दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ने वाली इकोनॉमी में शामिल हो चुका है और भारत विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश बना है। इसके आगे अब सिर्फ अमेरिका, चीन, जापान और जर्मनी है। तो इस तरह से भारत लगातार आर्थिक मोर्चे पर भी अपना झंडा बुलंद कर रहा है और कहीं ना कहीं देश में तो तमाम विपक्षियों को जवाब दिया ही जा रहा है, दुनिया के तमाम देशों को भी ये साफ तौर पर बता दिया है कि किस तरीके से भारत जो है अब दुनिया के तमाम बड़े देशों के साथ आंख से आंख मिलाकर काम कर सकता है। इस तरीके से आ, कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi का नेतृत्व जिस तरीके का देश में रहा है, जिस तरीके से वो टॉप लीडर बनकर उभरे हैं, दुनिया के टॉप लीडर में शुमार हो चुके हैं प्रधानमंत्री। आप फिर चाहे फोर्ब्स की लिस्ट उठाकर देख लीजिए या फिर इस तरीके से अब देश के लिए जो इकोनॉमी के आंकड़े आए हैं वो भी ये बताने के लिए काफी हैं। लेकिन विपक्ष लगातार हमलावर है इकोनॉमी को लेकर, देश को लेकर जिस तरीके से सरकार पर हमलावर नजर आ रही हैं, तमाम एक्शन केंद्रीय जांच एजेंसियों के हो रहे हैं, उसको लेकर भी तिलमिलाहट लगातार विपक्षी दलों में देखने को मिल रही है। और इसी कड़ी में आपको ये बता दें कि अब तमाम विपक्षी दल 2024 लोकसभा चुनाव की तैयारियों में जुट गए हैं। इसी कड़ी में aam aadmi party की ओर से एक बड़ी घोषणा की गई है। दरअसल aam aadmi party अब make India number one campaign की शुरुआत करने जा रही है और इस कैंपेन के जरिए aam aadmi party युवाओं को साधने की कोशिश करेगी। तो Arvind Kejriwal और भगवंत मान हरियाणा के हिसार में 2024 के लोकसभा चुनाव के लिए तैयार किए गए make in India one campaign की शुरुआत करेंगे। तो इस तरह से 7 सितंबर को ये make in India number one campaign की शुरुआत aam aadmi party करने जा रही है। एक तरफ देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र Modi हैं जो कि मेक इन इंडिया की शुरुआत उनके द्वारा की गई थी। आ, ये एक प्रोग्राम था, ये एक मुहिम थी जिसके जरिए कोशिश यही हुई कि देश में ही तमाम चीजों का निर्माण हो और इस तरह से देश की बेहतरी के लिए ये जरूरी है कि कहीं ना कहीं जो स्वदेशी चीजें हैं उन्हें अपनाया जाए। और इस पूरे प्रोग्राम के तहत तमाम बड़ी जो कंपनीज हैं वो कहीं ना कहीं उनकी शुरुआत हुई है और मेक इन इंडिया प्रोग्राम तमाम तरीके से कामयाब भी साबित होता दिखाई दिया है। लेकिन अब कहीं ना कहीं उसे ही कॉपी करते हुए इस तरीके से Aam Aadmi party make India number one campaign की शुरुआत करने जा रही है। और आपको बता दें, aam aadmi party के जो संयोजक हैं दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal और साथ ही साथ भगवंत मान पंजाब के मुख्यमंत्री हिसार में इस कैंपेन की शुरुआत करेंगे, वहां युवाओं को संबोधित करेंगे और इसी के साथ आदमपुर में दोनों ही मुख्यमंत्री तिरंगा यात्रा भी निकालेंगे। इसी के साथ साथ बताया ये भी जा रहा है कि दरअसल प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए aam aadmi party के जो हरियाणा प्रभारी हैं और राज्यसभा सांसद हैं सुशील गुप्ता, उनकी तरफ से ये तमाम जानकारी दी गई है। उन्होंने जाहिर तौर पर केंद्र सरकार पर हमला बोला है और कहा है कि देश को आजाद हुए 75 साल हो गए, इसमें अशिक्षा है, भूखमरी है, बेरोजगारी है, बीमारी का इलाज नहीं है, किसान कर्ज के नीचे दबकर आत्महत्या कर रहे हैं। इन तमाम मुद्दों को उठाया गया है। लेकिन सवाल यही है कि एक तरफ भारत के लिए आर्थिक मोर्चे पर अच्छी खबर सामने आ रही है कि भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन चुका है, वहीं तमाम जो दुनिया की बड़ी कंपनीज हैं, जो बड़ी कंपनीज के सीईओ हैं, जो तमाम दुनिया के बड़े देश हैं, उनके जो राष्ट्र अध्यक्ष हैं वो इस तरह से भारत की तारीफ कर रहे हैं। लेकिन वहीं देश में क्या हो रहा है, विपक्षी पार्टियां किस तरीके की राजनीति करती नजर आ रही है, ये साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। आर्थिक मोर्चे पर सरकार को घेरा जा रहा है। केंद्रीय जांच एजेंसियां अगर भ्रष्टाचार पर एक्शन ले रही हैं, उसके खिलाफ एक्शन ले रही हैं, तो उन पर हमलावर तमाम विपक्षी पार्टियां नजर आती हैं। तो फिर इस तरह की राजनीति फिलहाल देश में देखने को मिल रही है। लेकिन कुल मिलाकर ये भारत के लिए बड़ी खबर है कि मैक्सी के कंपनी के सीईओ ने भारत की तारीफ करते हुए ये कहा है कि ये भारत का दशक नहीं है बल्कि भारत की सदी है। तो ये अपने आप में बड़ी बात है कि किस तरीके से दुनिया की दिग्गज कंपनी भी भारत की सराहना कर रही है और भारत में किस तरीके से वो अपना बिजनेस स्टार्ट कर पाए, किस तरह से भारत के लोगों को ज़्यादा मौका दे पाए, ये साफ तौर पर मैक्सी कंपनी की ओर से बताया गया है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।